Hello students of class ninth, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं रिप्रेजेंटेशन ऑफ irrational numbers on number line. तो रिप्रेजेंटेशन हम लोग बहुत सारे नंबर्स का पढ़ेंगे आज। इरेशनल नंबर में ही कुछ दो टाइप का नंबर्स हो सकता है, कुछ डेसिमल वाला भी और कुछ बिना डेसिमल वाला नंबर भी हो सकता है। जैसे हम लोग का root two, root three, root eleven इस टाइप का नंबर अगर दे देगा, बोलेगा रिप्रेजेंट करो number line पे, या फिर रूट अंडर थ्री पॉइंट सेवन या फिर रूट अंडर टेन पॉइंट फाइव, यानी पॉइंट में भी रहेगा तो भी कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। और 3.765 है तो ये रेशनल नंबर, लेकिन इसको रिप्रेजेंट करना भी थोड़ा टफ है। तो इस सभी को हम लोग सीखने वाले हैं आज के वीडियो में। तो सबसे पहले आप लोगों ने थोड़ा सा पाइथागोरस थ्योरम तो पढ़ा होगा। पाइथागोरस थ्योरम आप लोगों ने अगर पढ़ा है तो आप लोगों ने ये पढ़ा होगा कि पाइथागोरस थ्योरम हमेशा राइट एंगल ट्रायंगल पे लगता है। राइट एंगल ट्रायंगल में इसे कहते हैं परपेंडिकुलर, ये हो गया बेस, ये हो गया हाइपोटेनस। और हाइपोटेनस का फॉर्मूला होता है root under P square plus B square. यानी अगर हाइपोटेनस फाइंड करना है तो आपको P square plus B square करना पड़ेगा। सिंपल एज्यूम करिए कि एक ट्रायंगल है, एक ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल है। इस राइट एंगल ट्रायंगल का बेस है 2 और इसका परपेंडिकुलर भी अगर हम 2 ले लेते हैं तो हाइपोटेनस कितना हो जाएगा, कैलकुलेट करते हैं, आता है हमारा आंसर रूट अंडर एट। फिर जरा ये भी एज्यूम करते हैं कि एक ऐसा पाइथागोरस थ्योरम लगाकर ही एक ऐसा ट्रायंगल है हमारा कि इस ट्रायंगल का बेस है 2 और इसका परपेंडिकुलर है 1। बेस अगर 2 और परपेंडिकुलर 1 लेते हैं तो हाइपोटेनस कितना होता है, तो हमारा हाइपोटेनस आता है रूट अंडर टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर यानी कि फोर प्लस वन यानी कि फाइव। यानी कि हाइपोटेनस का वैल्यू डिपेंड करता है बेस पे और परपेंडिकुलर पे। बेस आप कितना यूनिट ले रहे हैं और परपेंडिकुलर आप कितना यूनिट ले रहे हैं। यूनिट कहने का मतलब बार बार क्या हुआ, आप सेंटीमीटर को भी यूनिट ले सकते हैं, आप इंच को भी यूनिट ले सकते हैं। आप लिख दीजिए क्वेश्चन में ऊपर में ही कि 1 सेंटीमीटर को हम 1 यूनिट मान रहे हैं या 2 सेंटीमीटर को 1 यूनिट मान रहे हैं। आप यूनिट के हिसाब से बनाएंगे क्वेश्चन, मीटर सेंटीमीटर नहीं लिखेंगे इसको यहाँ पे, ठीक है। तो अब हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा root under two, root under three और रूट अंडर फाइव, इन तीनों को number line पे शो करना है। तो रूट टू, रूट थ्री और रूट फाइव, ये तीन नंबर्स हैं और तीनों को number line पे शो करना है। ये क्वेश्चन थोड़ा सा इजी इसलिए है क्योंकि बहुत छोटे से शुरू हो रहा है, root two, root three, root five, और ये तीनों कंसिक्यूटिव नंबर्स हैं जिनको number line पे दिखाना है। तो ये दिखाना बहुत ही इजी है। शुरुआत करेंगे किससे, तो जो सबसे छोटा है। सबसे छोटा कौन है, रूट अंडर टू। तो खुद से सोचिए कि एक ऐसा ट्रायंगल, एक ऐसा राइट एंगल ट्रायंगल चुनिए जिसका परपेंडिकुलर और बेस कुछ लिया जाए तो हाइपोटेनस या तो रूट टू आए या फिर उससे छोटा है। क्या रूट टू आ सकता है? तो हाँ, अगर हम एक राइट एंगल ट्रायंगल चुन ले जिसका बेस ले ले 1 और परपेंडिकुलर भी कितना ले ले 1, तो रूट अंडर, तो हाइपोटेनस इज इक्वल टू हो जाएगा रूट अंडर 1 का स्क्वायर प्लस 1 का स्क्वायर यानी कि रूट अंडर टू।
यानी कि अब हम लोग को करना क्या है कि सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करना है। लाइन ड्रॉ करने के बाद बेस लेना है वन यूनिट। यूनिट मतलब आप सेंटीमीटर मीटर कुछ भी ले सकते हैं, हमने माना है वन सेंटीमीटर वन यूनिट, तो हम एक सेंटीमीटर ड्रॉ करेंगे। एक सेंटीमीटर हमने ड्रॉ किया नीचे और एक सेंटीमीटर हम ड्रॉ करेंगे ऊपर, वन और वन। तो हाइपोटेनस कितना हो जाएगा, रूट टू। ये कैलकुलेट करके भी दिखा देना है यहाँ पे कि ट्रायंगल ओ ए बी में हमने यहाँ नाम इसका बी रखा कि ओ ए बी ट्रायंगल में परपेंडिकुलर वन है, बेस भी वन है, तो हाइपोटेनस यानी कि ओ बी कितना हो जाएगा, तो O B is equal to root under one square plus one square यानी कि रूट अंडर टू। अब उसके बाद रूट थ्री या रूट फोर या रूट फाइव ये सब अगर निकालना हो तो बहुत ईजी है, शुरुआत में ही दिक्कत होता है। दोबारा में करना क्या है कि बस एक एक यूनिट बढ़ाते जाना है। यानी आपका ये जब ट्रायंगल बन गया, सबसे पहला वाला रूट टू बन गया, तो रूट टू के बाद करना क्या है कि बी पे से एक परपेंडिकुलर लाइन ऊपर की तरफ ड्रॉ करना है, वो वन यूनिट का होना चाहिए। हर बार वन ही यूनिट बढ़ाएंगे, वन यूनिट का यहाँ होना चाहिए। अब इस राइट एंगल ट्रायंगल को देखिए, बेस है रूट टू, परपेंडिकुलर है वन, तो इसका हाइपोटेनस कितना हो जाएगा कैलकुलेट कर लेते हैं ना। ओबीसी ट्रायंगल है हमारा, इस ओबीसी ट्रायंगल में आप देख सकते हैं कि हाइपोटेनस इज इक्वल टू होगा perpendicular square plus base square, तो OC square is equal to हो जाएगा वन स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर, आंसर आएगा हमारा रूट अंडर थ्री। तो ये हो गया रूट थ्री। एक और पॉइंट बढ़ाएंगे तो रूट फोर, एक और पॉइंट बढ़ाएंगे तो रूट फाइव। अब इसको number line पे कैसे शो करेंगे, फिलहाल ओबी कितना था मेरा, रूट टू था, ओसी कितना था, रूट थ्री था, तो ओबी और ओसी हमारा रूट टू था और रूट थ्री था। तो ओबी और ओसी को number line तक दिखाने के लिए करना क्या है कि आप कंपास लीजिए और कंपास में अपने पेन को लगाइए या पेंसिल को, और ओ पे रख लीजिए आप अपने निडल को। निडल को रखेंगे हम कहां पे, ओ पे रखेंगे, हम निडल को ओ पे रखेंगे और ये जो पेंसिल है इसको रखेंगे बी पे, अगर आप रूट टू को शो करना चाहते हैं तो। और यहां से एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर लेंगे नीचे की तरफ, और जैसे ही सेमी सर्कल नीचे की तरफ ड्रॉ करेंगे, ये सेमी सर्कल जहां भी आकर कटेगा ये वाला पॉइंट हो जाएगा रूट टू। उसी तरीके से ओ पे रखेंगे निडल को और सी पे ले जाएंगे अपने पेंसिल को ले जाएंगे सी पे, वहां से फिर एक सेमी सर्कल यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, ये सेमी सर्कल जहां भी आकर कटेगा ये वाला पॉइंट हो जाएगा रूट थ्री। तो इस तरीके से आप root one, root two, root three, root four, इस तरह सिंपल नंबर, छोटे नंबर्स को आप शो कर सकते हैं। अब है कि कुछ बड़ा नंबर आ जाए अगर, यानी रूट टू से शुरुआत ना होकर कुछ बड़ा नंबर शुरू हो जाए, जैसे क्वेश्चन है आपका कि represent root under nine and root under ten on number line. अब डायरेक्ट रूट अंडर नाइन और रूट अंडर टेन को बोल रहा है रिप्रेजेंट करने के लिए, तो पहले सोचिए, सोचिए ये कि एक ऐसा राइट एंगल ट्रायंगल हम लेंगे जिसका बेस और परपेंडिकुलर कितना लिया जाए, कि क्या सोच सकते हैं हम, ताकि या तो हम लोग को मिल जाए डायरेक्ट रूट अंडर नाइन या फिर उससे जस्ट छोटा मिले। तो अगर हम लोग किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में बेस को टू ले लेते हैं और परपेंडिकुलर को भी टू ले लेते हैं। तो हाइपोटेनस कितना हो जाएगा? तो हाइपोटेनस हो जाएगा हमारा रूट अंडर टू का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, यानी कि फोर प्लस फोर, यानी रूट अंडर एट। नाइन तो नहीं मिला, लेकिन ऑलमोस्ट एट मिल गया ना उससे जस्ट छोटा। तो हम लोग शुरुआत वहीं से करेंगे। हम लोग एक लाइन ड्रॉ करेंगे सबसे पहले। लाइन ड्रॉ करने के बाद ओ ए, ओ तो बीच में हम लोग मिडिल पॉइंट लेंगे ही, ओ से ए तक का यूनिट अब हम वन यूनिट नहीं लेकर कितना लेंगे? टू यूनिट, यानी टू सेंटीमीटर लेंगे। ये भी हमने लिया टू सेंटीमीटर, परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया और ये भी हमने लिया कितना? टू सेंटीमीटर, और हम ओ बी को ज्वाइन कर देंगे। अब जरा ट्रायंगल ओ ए बी को देखिए, ओ ए बी को, ओ ए बी में बेस भी टू, परपेंडिकुलर भी टू, ओ ए बी ट्रायंगल में बेस भी टू, परपेंडिकुलर भी टू, तो ओ बी कितना हो जाएगा? ओ बी हो जाएगा, ओ बी हो जाएगा हमारा रूट अंडर एट। अब रूट अंडर एट के बाद रूट अंडर नाइन चाहिए तो ओ बी पे से फिर से 90 डिग्री बनाकर वन यूनिट बढ़ाते जाएंगे। अब वन यूनिट बढ़ाएंगे, ये मिल गया रूट अंडर नाइन, फिर यूनिट बढ़ाएंगे वन यूनिट मिल जाएगा रूट अंडर टेन। तो इस तरीके से बनाते हुए जाएंगे और नीचे लिखते भी जाएंगे ट्रायंगल वाइज। अब जैसे ओबीसी ट्रायंगल में ओसी रूट अंडर नाइन है, तो कैसे रूट अंडर नाइन हो गया ये लिख के दिखाएंगे। ओसी इज इक्वल टू हो जाएगा रूट अंडर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, यानी रूट अंडर एट का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, यानी रूट अंडर नाइन। अब फिर यहां भी दिखाने का तरीका वही है कि ओ पे रखना है आपको निडल को, बी पे रखना है अपने पेंसिल को, यानी आप पेंसिल को रख देंगे बी पे और एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर लेंगे नीचे, फिर ओ पे रखेंगे और सी पे रखेंगे, फिर एक सेमी सर्कल ड्रॉ करेंगे। ये जहां भी कटेगा ये हो गया रूट एट, और ये सेमी सर्कल जहां भी आके कटेगा ये हो गया रूट अंडर नाइन। आगे root under ten, root under eleven भी आप ढूंढ सकते हैं इसी तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि अगर क्वेश्चन आपका आ जाए डेसिमल वाला तो आप क्या करेंगे। जैसे एक क्वेश्चन है हमारा कि रिप्रेजेंट, क्वेश्चन है कि रिप्रेजेंट करिए, represent root under 10.5 on a number line. तो इसको समझना पहले ज्यादा जरूरी है। इस क्वेश्चन को देखिए प्रोसेस क्या है इसका, प्रोसेस लाइन बाय लाइन समझिएगा क्या है इसका प्रोसेस। प्रोसेस है कि सबसे पहले यहां लिखा है रूट अंडर 10.5, तो हम लोग क्या करेंगे कि 10.5 सेंटीमीटर का सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले हम लोगों ने 10.5 सेंटीमीटर का एक लाइन ड्रॉ कर लिया ए बी। पहला स्टेप था हमारा क्या कि ए बी ड्रॉ करेंगे 10.5 सेंटीमीटर का, सबसे पहला स्टेप है मेरा। सेकंड स्टेप क्या होगा हमारा कि यहां जो भी रहेगा उतना सेंटीमीटर तो ड्रॉ कर लेना है। यहां अगर 8.5 रहता तो 8.5 ही ड्रॉ करते हैं। उसके बाद अपने मन से एक सेंटीमीटर बढ़ा देना, हर क्वेश्चन में एक सेंटीमीटर अपने मन से बढ़ा देना है। तो हम लोग सेकंड स्टेप है हमारा कि बीसी ड्रॉ कर लेना है, वो एग्जैक्टली कितना होना चाहिए, वन सेंटीमीटर का। तो सेकंड स्टेप है हमारा बीसी ड्रॉ कर लेंगे।
तीसरा स्टेप क्या है हमारा? थर्ड स्टेप ये होगा कि हम लोग को अब ए बी 10.5 था, हमने एक सेंटीमीटर बढ़ाया तो अब हम लोग को ए सी मिल चुका है, बड़ा लाइन। अब ए सी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाएंगे। आपको आता होगा परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना, हाफ से ज्यादा लेंथ लिया जाता है, सी पे रखेंगे निडल को और हाफ से ज्यादा लेंथ लेकर एक आर्क ऊपर एक आर्क नीचे, यहां से भी एक आर्क ऊपर एक आर्क नीचे की तरफ ड्रॉ करेंगे और इसको कट करेंगे इस तरीके से। तो यहां मिल गया आपको मिडिल पॉइंट। किसका मिडिल पॉइंट? एसी का, यानी find O, find O by perpendicular, by perpendicular bisector of, perpendicular bisector of, uh, AC. Perpendicular bisector बनाएंगे किसका हम? एसी का बनाएंगे। और जब एसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बन गया तो हम लोग को मिडिल पॉइंट मिल गया ओ। ओ मिडिल पॉइंट है किसका? एसी का। अब ओ पे रखना है निडल को, निडल को रखना है कहां पे? ओ पे रखना है, और पेंसिल को रखना है ए पे। पेंसिल को हम ए पे रखेंगे, यानी निडल ओ पे रहेगा और पेंसिल ए पे रहेगा, और इस तरीके से हम एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर लेंगे। यहां पे हमने ड्रॉ कर लिया सेमी सर्कल। अगेन फिर हम लोग चौथा स्टेप क्या हमारा हो गया कि semi circle, draw semi circle as, uh, O A as radius, semi circle with O A as radius. O A को, ओ ए को रेडियस मानते हुए, ओ को सेंटर मानते हुए हम एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर लेंगे। फिर आएंगे पॉइंट बी पे, और बी से एक परपेंडिकुलर लाइन ऊपर की तरफ ड्रॉ करना है, और इस तरीके से ड्रॉ करना है कि सेमी सर्कल को कट, काट देना चाहिए वो लाइन, और बी से एक परपेंडिकुलर लाइन ऊपर की तरफ ड्रॉ करते जाएंगे जो सेमी सर्कल को काट देगा इस पॉइंट पे। अब फिर क्या करना है कि इस लाइन को थोड़ा आगे बढ़ा लीजिएगा। अब बी पे रखेंगे निडल को, निडल को फिर से कहाँ रखेंगे? बी पे रखेंगे, और इस पॉइंट पे रखेंगे अपने पेंसिल को, और फिर से एक सेमी सर्कल ड्रॉ करेंगे। ये सेमी सर्कल जहां भी कटेगा वही वाला पॉइंट हो जाएगा आपका रूट अंडर 10.5। तो इसी तरीके से आप अपने क्वेश्चन को, यानी रूट अंडर 10.5 क्या, रूट अंडर 8.5 रहे, 3.7 रहे, कुछ भी रहे, बनाने का तरीका वही है कि पहले रूट अंडर 10.5 बनाइए, फिर 1 सेंटीमीटर बनाइए, फिर एसी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाइए, मिडिल पॉइंट ढूंढिए, ये मिडिल पॉइंट को सेंटर और ए पे पेंसिल रख के एक सेमी सर्कल बनाइए, फिर बी से एक परपेंडिकुलर ऊपर की तरफ ड्रॉ करिए, जहां भी कटेगा वहां से फिर एक सेमी सर्कल बनाइए, बी पे सेंटर और यहां पे पेंसिल रखकर फिर से एक सेमी सर्कल बनाइए। सेमी सर्कल लाइन को जहां भी कटेगा वही हो जाएगा आपका रूट अंडर 10.5, या जो भी वैल्यू आपका रहेगा वो आपका प्रूफ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आज हम लोग डिस्कस कर ही लेते हैं। वो क्वेश्चन क्या है कि वो तो एक रेशनल नंबर है, रेशनल नंबर में ही कैसा, तो ये टर्मिनेटिंग डेसिमल ही है, लेकिन थोड़ा बड़ा डेसिमल है तो इसको रिप्रेजेंट करना थोड़ा सा मुश्किल है। 3.765। अब इस नंबर को किस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे? इसको रिप्रेजेंट करने से पहले सबसे पहले तो एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए आप। सबसे पहले लाइन ड्रॉ करेंगे और ये नंबर है 3.7, मतलब 3 और 4 के बीच का होगा ये नंबर। सारा पॉइंट को पहले नहीं देखेंगे, पहले ये समझेंगे कि 3.7 को सिर्फ देखते हैं। 3.7 किसके किसके बीच का है, तो 3 और 4। तो नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे, यहाँ 0 रखेंगे, 0 1 2 3 4 5, इस तरफ minus one minus two minus three minus four minus five, so on बढ़ता रहेगा। ये नंबर जब भी होगा तो 3 और 4 के बीच में ही होगा। तो चलिए ऐसा करते हैं कि 3 और 4 ये दो नंबर जो है हमारा, इस दोनों नंबर को हम लोग बढ़ा देते हैं, यानी मैग्नीफाई कर देते हैं। अब हम लोग 3 और 4 को मैग्नीफाई करेंगे, 3 और 4 को मैग्नीफाई कर देते हैं। 3 4 को जैसे ही हम मैग्नीफाई करेंगे तो यहाँ लिख सकते हैं 3.0, यहाँ लिख सकते हैं 4.0। अब यहाँ पे लिखना चालू करेंगे, 10 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे 3 और 4 को, 3.1, 3.2, 3.3, 3.4, 3.5, 3.6, 3.7, 3.8, 3.9 और 4। अब 3.765 जो है वो 3.76 जो है वो 3.7 और 3.8 के बीच में ही होगा, तब ना 3.76 आएगा। तो फिर इस दोनों को मैग्नीफाई करते हैं, बड़ा कर देते हैं, 3.7 और 3.8, 0 0 यहाँ लगा देंगे, ये हो जाएगा 3.71, 3.72, 3.73, 3.74, 3.75, 3.76, 3.77, 3.78, 3.79 और 3.80। अब हम लोग को जाना है 3.765, यानी 76 के बाद, यानी 76 के बाद, यानी इस दोनों के बीच में, फिर इसको मैग्नीफाई कर देंगे 3.760, 3.770, 0 0 हर बार एक्स्ट्रा लगाते जाएंगे। अब ये हो जाएगा 3.761, 3.762, फिर से 3.769 पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, सॉल्व करते जाएंगे, आगे मिलेगा हम लोग को 3.765। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपका बन गया। आप 3.765 को रिप्रेजेंट कर पाए हैं। अब क्या करना है कि इसके बाद कुछ क्वेश्चंस मैं आपके स्क्रीन पर डाल रहा हूं, इन क्वेश्चंस को आप बना लेंगे। तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर क्वेश्चन नंबर आपका जो 10 तक का क्वेश्चन है, इन सारे क्वेश्चंस को आप कॉपी में नोट करिए और नोट करके इन सारे क्वेश्चंस को बनाइए, और जो डाउट होता है मैं उसे अगले क्लास में आपको बता दूंगा।